नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में स्वागत है। जी हाँ साथियों, जैसा आपने पिछली हमारी वीडियो में देखा कि आयकर विवरणी हम किस प्रकार से अपनी भरें जिससे हम अपने टैक्स की जानकारी और बेहतर तरीके से दे सके अपने विभाग को। उसी क्रम में आज का हमारा वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज जो हम लेके आए हैं वो है HRA से संबंधित, क्योंकि कई लोगों के मन में ये प्रश्न रहता है कि हम HRA घटाया जाए या ना घटाया जाए, क्या होती है HRA की छूट, कैसे कैलकुलेशन करें, ये सब बातों का जवाब आज की आ, इस वीडियो में मिलेगा आपको। जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे जो भी वीडियो जारी किए जाएंगे वो आपके पास स्वतः पहुंचते रहे। आइए बात करते हैं HRA की। जी हाँ साथियों, आप जैसा देख रहे हैं कि सबसे पहले बात आती है कि HRA के लिए कौन पात्र है। HRA की पात्रता की बात है तो जो व्यक्ति किराए पर रहता है, जो कर्मचारी किराए पर रहता है उसको HRA की छूट मिलती है। उस HRA की छूट किस प्रकार ली जाती है, क्या ऐसे गणना की जाती है, उसका सीधा सा एक फार्मूला है, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जो टैक्स गणना है उसमें से ये तीन बिंदु, जो तीन बिंदु है इन पर हमें ध्यान देना है। सबसे पहले एक्चुअल HRA रिसीव, सबसे पहले जो हम लिखेंगे देखेंगे कि हमारा जो HRA है, हाउस रेंट अलाउंस, कितना बिल प्राप्त हो रहा है उसको लिखेंगे। दूसरा पॉइंट कि रेंट पेड, कि हम रेंट कितना चुका रहे हैं और उसमें से हम बेसिक salary जो वेतन है उसका टेन परसेंट घटाएंगे। HRA के लिए जो वेतन लिया जाता है साथियों वो है बेसिक salary, बीएस यानी बेसिक salary और प्लस DA, यानी जो भी पूरे वर्ष में हमारा बेसिक salary जो बनेगी और जो DA बनेगा उसको जोड़ के उसका टेन परसेंट निकाल के हम उस रेंट पेड में से घटा देंगे। तीसरा फिफ्टी परसेंट ऑफ salary. जी हाँ, salary जैसा अभी हमने बताया था, salary का मतलब वह है बेसिक salary यानी मूल वेतन आपका प्लस DA. जब हम इन दोनों का टोटल करेंगे तो उसका जो फिफ्टी परसेंट होगा उसको लिखेंगे। तो हमारे पास ये तीन पॉइंट हो गए। सबसे पहले एक्चुअल HRA रिसीव, दूसरा rent paid minus ten percent of salary, और दूसरा तीसरा पॉइंट जो है वो है फिफ्टी परसेंट ऑफ salary. ये तो रही इस फार्मूले की बात। जो इन तीन में से सबसे कम होगा, जो इन तीन में से सबसे कम होगा उसकी वही छूट हमारी HRA की छूट कहलाई जाएगी। आइए इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से भी समझते हैं। मान लीजिए आपका HRA पूरे वार्षिक जो हुआ है टोटल वो है बाईस हजार अस्सी रुपए। रेंट पेड जो किराया चुकाया जा रहा है वो है आठ हजार रुपये महीना। इस हिसाब से पूरे वर्ष का छियानवे हजार रुपये। जो बेसिक salary का टोटल हो रहा है वो है छह लाख अठारह हजार रुपए। DA जो वार्षिक हो रहा है वो है एक लाख पांच हजार साठ रुपए। ये चार चीजें हमें दे रखी है। अब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। जैसा बताया गया था कि एक्चुअल HRA रिसीव, सबसे पहले हम लिखेंगे तो एक्चुअल HRA रिसीव कितना हो रहा है, बाईस हजार अस्सी रुपए। दूसरी बात जो बताई गई है वो है rent paid minus ten percent of salary. Rent paid कितना हो रहा है, आठ हजार रुपये महीने के हिसाब से, बारह अट्ठे छियानवे हजार रुपए माइनस salary. Salary हमने बताया था DA और HRA दोनों को मिला के जो होगी वो salary कहलाएगी इसमें। तो बेसिक salary कितनी है हमारी, छह लाख अट्ठारह हजार रुपए और DA है एक लाख पांच हजार साठ रुपए, दोनों को मिलाएंगे तो ये बच जाएगा सात लाख तेईस हजार साठ रुपए। जी हाँ, सात लाख तेईस हजार साठ का टेन परसेंट बनेगा बहत्तर हजार तीन सौ छह रुपए।
तो रेंट पेड कितना है हमारा? छियानवे हजार रुपए minus ten percent of salary कितनी है? बहत्तर हजार तीन सौ छह। अब हम इसको घटाएंगे तो निकल के आया तेईस हजार छह सौ चौरानवे रुपए। ये दूसरी शर्त हो गई। तीसरा जो पॉइंट है वो है फिफ्टी परसेंट ऑफ salary. इसमें salary का वही मतलब है कि बेसिक salary का टोटल और हमारा डीए का जो टोटल है वार्षिक, इन दोनों को जोड़ेंगे तो जोड़ हमारा बढ़ रहा था सात लाख तेईस हजार साठ रुपए, उसका फिफ्टी परसेंट तीन लाख इकसठ हजार पाँच सौ तीस रुपए। तो आप देख रहे हैं साथियों, इन तीन में सबसे कम क्या है? बाईस हजार अस्सी रुपए। जी हाँ, तो ये बाईस हजार अस्सी रुपए जो है ये हमारा HRA exemption कहलाएगा। ये छूट हमें मिलेगी और अब इस HRA को माइनस कर देंगे। अब HRA की छूट निकल आई। अब बात आती है कि, कि HRA खाली दिखाने के बाद क्या हमारी दायित्व खत्म हो गया? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है साथियों। अब की जो वर्ष है, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस चल रहा है और जब कर हमारा असेसमेंट ईयर जब आएगा दो हज़ार इक्कीस बाईस, जब हमारे itr भरने की बारी आएगी, तो अब की उसमें एक बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। बदलाव क्या है कि जिस प्रकार से आपने देखा होगा जब भी हम कोई पैसा दान करते हैं तो दान के लिए एक शर्त होती है कि वह किस पैन नंबर पर दान दिया जा रहा है। ठीक उसी तर्ज पर जो है अब ये दिखाया जाएगा कि हम जो किराया दे रहे हैं वो किस पैन नंबर पर हम HRA दे रहे हैं, किराया दे रहे हैं। यानी अब इस पैसे को भी पैन से जोड़ा जा रहा है। हम जो छूट लेंगे, जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि जो इसके दस्तावेज हम यूज करते हैं छूट लेने के लिए वो है मकान किराए की जो रसीद है वो हमें देनी होगी अपने विभाग को, जिसमें मकान मालिक का नाम और पैन नंबर दर्ज हो, और मकान मालिक के लिए भी यह दायित्व बन जाएगा कि वह अपना itr फाइल करे और उस itr में वो इनकम दिखाए जो उसने एक मकान किराए की किराए के रूप में प्राप्त की है। इसलिए साथियों, आप ये बिल्कुल भी गलती ना करें कि आपने किसी का भी पैन नंबर लिख दिया और HRA की छूट तो ले ली, लेकिन उस बेचारे जिसका आप पैन नंबर लगा रहे हैं उसके पास विभाग का notice आएगा कि आप अपना itr फाइल कीजिए और उसमें वो इनकम दिखाइए जो आपने मकान किराए की रूप में प्राप्त की है।
तो साथियों, ये बहुत बड़ा अपडेट हमारे असेसमेंट ईयर 21-22 में होने जा रहा है। इसलिए जो भी टैक्स आप इसमें HRA माइनस करें तो आप पूरा अपने आप में श्योर हो जाए कि आप वाकई में किराएदार के रूप में किराया दे रहे हैं। ऑनलाइन रसीद से दीजिए, जो भी आप पेमेंट कर रहे हैं अगर मकान मालिक को, तो ऑनलाइन पेमेंट कीजिए, जिससे आपकी पूरी पुख्ता सबूत के तौर पे काम आए और आपका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन रहे, लेन देन में पूरी पारदर्शिता बनी रहे। और ये जो मकान मालिक के लिए भी है कि वे अपना ITR जरूर फाइल करें, जिससे जो उन्हें किराए की रसीद प्राप्त हो रहा है, मकान का किराया, वो उसको वो दिखाए। तो ये तो देखा साथियों, ये जो महत्वपूर्ण जानकारी है आपको कैसी लगी? यदि आपको हमारी ये जानकारी पसंद आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने और साथियों में भी इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मैं पुनः अपनी बात को दोहरा रहा हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे और जब सब्सक्राइब करें तो साथ में ही इसके एक बेल आइकन आपको दिखाई देगा। आप उसको जब नोटिफिकेशन कर देंगे तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपके पास स्वतः आता रहेगा, आपको किसी के लिंक या शेयर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आगे भी हम ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।